तो प्यारे बच्चो देखिए बच्चो आप सभी के वार्षिक आकलन वार्षिक परिक्षाद शुरू होने वाली है तो उसमें जो बच्चो प्रेशन पूछे जाएंगे वो कुछ इस तरह से होंगे देखिए कक्षा तीन विशे हिंदी का मैं आज आपको बताऊंगे किस तरह से आपका प्रेशन पत्र आएगा अधिक्तम अंक होंगे 40 बच्चो देखिए मैंने आप सभी को वीडियो में बताया ही था ठीक है तो देखिए पहला प्रेशन है बच्चो सही विकल्प का इस पेड़ की दातुन बड़ी अच्छी होती है इस तरह से बच्चो देखिए हमें प्रेशन दिये गए हैं और हमें 4 विकल्प दिये गए हैं कि कि इन इहीं चार में से किसी एक पे पर सही का निशान लगाई यह प्रेशन एक से पांस तक का है आपका और हर एक प्रेशन एक नंबर का है, मतलब पहला जो प्रेशन होगा हमारा एक से पांस तक का, वो पांच अंको का होगा, ठीक है बच्चो सभी को आया समझ में, देखिए अगला प्रेशन आप देखिए, सही और गलत का निशान लगाई है, सही और गलत का निशान बच्चो देखिए, 6 से लेके 10 तक जाने की 6, 7, 8, 9, 10, इनमें बच्चो कहानी में लेखक शंकर को सापने काटा था, नारियल को सुका कर उसका तेल निकाला जाता है, किताबे पढ़ने से हमें ग्यान मिलता है, मराठी पश्चिम बंगाल की भाशा है, एक चवणनी में 50 पैसे होते हैं, तो देख चंक की हो गए, ठीक है, अगला प्रशन दिया गए, निम्लिकित प्रशनों के उत्तर दीजे, देखी बच्चो प्रशन हमारे पूछे गए, अंडे के किस भाग को जर्दी कहते हैं, मौसम मुख्याता कितने प्रकार की होते हैं, मीरा भेन भारत आगर किसके साथ काम करने ल प्रशन है, तीन को पांच से हमने देखा, तो यह हो गए हमारे पंदरा, तो बच्चो पंदरा अंक के यह आपके पांच कोशन है, इनमें आपको इनके सवालों के प्रशनों के उत्तर देने हैं, ठीक है ना, ध्यान से बच्चो आप सभी ने पढ़े होंगे, अपनी पाठ प्रुस्तक के पाठ पड़े हैं, उनके अनुसार इन प्रशनों के उत्तर देने हैं, सभी ध्यान रखिए, चित्र आत्मक प्रशन, दियेगा, चित्र को देखकर साथ वाक के लिखिए, बच्चो देखिए, आप सभी को यह चित्र में कुछ चीज दी गई है, यह क्या वर्नात्मक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष तो बच्चो देखें आप सभी को यह प्रेशन यह जो पेपर है इस तरह से आपको सॉल्व करना है मैंने आप सभी को बता दिया है कि किस तरह से आपको सॉल्व करना है किस में क्या क्या लिखना है आप जरूर मेरी वीडियो को देखिए समझे और अपने कोशन को सॉल्व ये उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ में आया होगा अच्छे से थैंक यू और बेस्ट अफ लग बच्चो